तो हां जी क्या हाल है आप सभी के आप सब बढ़िया होंगे और भाई आपका भाई भी बढ़िया है क्योंकि मुझे मज़ा आ रहा है डेली ऐसे व्लॉग करने में तो मैंने आपसे जो प्रॉमिस किया था भाई वो देखो मैं धरे-दरे पूरा कर रहा हूं बस लेकिन थोड देते रहना जैसे आप लोग अब दे रहे हो क्योंकि मैं नौव बजे का वीडियो अपना सेट करके ना रख देता हूं और जब मैं उठता हूं तो यार मतलब अच्छा लगता है जब कमेंट करते तो यार अच्छा लगता है और जब लोग वीडियो मिलती है तो यार वह लोग के लिए काम करें तो भाई बज ऐसी सब्वोट और प्यार बनाए रखना आप लोग लिए ऐसी व्लॉग बनाता रहोंगा पस आप लोग इसी सब्वोट रखना और फिलाल बात करते हैं आज अपनी धन्यों की ताइटल तो इसलिए आज फिलाल हम बात करेंगे अपन तो बहुत से लोगी गलत फेमी थी दोस्तों जो कि मैंने क्लियर कर दी अपने उत्राखन राइट को करके कि एक हंडेट सीसी बाइक कितनी कैपिवल है और ऐसे लॉंग राइट के लिए तो आप सभी ने उस ब्लॉग को देखा है और मैंने उत्राखन में कितने मोज करिए अब वाईक के साथ यह मैं ही जानता हूं और मैंने किस के स्पीड में और मेरा नहीं करेगा ने करता है जब मैंने इसे डेली से लेके गया तो फूल करके ले गया था और मुझे लगा मैं रामगर पर भर वाऊंगा पर मैं ने देखा मीठर ना खिसके नीरा क्यों कि हाइवे पर खुल के चलने का मुझे और वह गाभी नीरा था क्योंकि नौर्मली में अपनी तो मैंने बाई देखा कि यार बेटरोल की तरगी तो यह बिल्कुल फुल है और बिल्कुल हिल नीरा काटा तो मुझे लगा यार चलो अभी तेल होगा तो उपर भरवालोंगा क्योंकि वीच में प्रोड़ भाता है तो मैं चल दिया कंटिन्यू और फिर मैंने देखा कि गलेगा तो यह तो मुझे पता था तो इसलिए वाई में चलता रहा मैं घर पहुंच गहा कि जा किए तो दिन रानी खेट हैं अपने नहीं हाल नगया फिर मैं इने घर घृताए मैं अपने गया गया वाई के दृटी द्हाम के आस पास तेल डलवाया वाई मैं खुश शौक ह हो गया था कि साड़े तीन चार सो रुपए के आसपास का तेल आया था मेरी गाड़ी में और मैं ब्लुकुल शौक था भाई मैं डेली से बाइक को लेकर आ चुका हूं और मैंने चलो हाइवे पे तो स्टेट चला है इसलिए मैं मानता है पाहडों में दो से तीन के चौथे प मतलब मैं हरान हूं कि इसका इतना अच्छा था मैंने तेल डलवाया तो सिफ साड़ेतीन चार सो रुपए का ही आया उससे ज्यादा तेल इसमें आया ही नहीं और मैं शौक हो गया मुझे लगा या उत्राखंड में बारिश उटी थी उस समय मुझे लगा मैं टेंकियों पा तो यह भाई गाड़ी लॉंग रूट के लिए एक नंबर है कोई भी बंदा भाई लॉंग रूट पर जाता है और यह सुचता है कि मुझे अच्छी बाइक चाहिए हैवी बाइक चाहिए तो भाई इस गलत हमें मत जियो कि आपको हैवी बाई की लेके जाना है और वही अंदर बात होनी चीए कि वह राइट किस तरीके से कर रहा और कैसे कर रहा है तो इस चीज को भाई सीख जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगे आपको कोई बड़ी बड़ी गाड़ी जोती है आईसा नहीं कहा रहा कि बड़ी गाड़ी नहीं खाजनी है वह अलग लेवल प चाहे तो ले सकते हैं दोस्तों वह आपकी एक परस्नल चॉइस है पर लेकिन भाई मैं तो यहीं कहूंगा इस गली समय मत जीना के वाई घंडेट सीची गाड़ी टूर नहीं कर सकती है मैं इसमें एक बार नहीं दो दो बार उत्राखन टूर कर चुगा मैं कैसे धाम भी गय जा सकते हैं इतना लोट लेने के बाद मुझे कहीं भी निराश नहीं किया और मेरा दोस्तों कैसी धाम वाली राइट पर गया था तब भाई पहाड़ों पर भी एक जग भी मैंने इसके पावर लेस होते हैं नहीं देखा क्योंकि भाई इतना स्ट्रॉंग ली चलती है नमस भाई बीए 6 के गाड़ियों में कहते हैं पावर कम करें पर मुझे तो लगता भाई पावर बढ़ाई गई है पता नहीं और वैसे तो मैंने सुना भाई हर गाड़ी ट्रॉप करते हैं वाजाज हमेशा अपनी पावर को इंक्रीज करती है तो भाई इसलिए मुझे लगता ह दोस्ते हंडेड सीची बाई के लॉंग टूर पर नहीं ले जा सकते या नहीं जा सकती तो यह उनके लिए मैसेज है कि यह गाड़ी जो आपके हैवी सीची की वाई के करती है यह उस चीज को अराम से कर सकती है तो इसलिए यह जो गलत फैमिया है दोस्तों इन्हें तो खुछ सोचो आप कि मैंने कितना एक्पीरियंस ले लिया इसके साथ ऐसी नहीं यह 70,000 किलोमेटर मैंने चला दिया क्योंकि इससे पहले भी मैंसे टूर कर चुका हूं इसको खुल के टूरिंग कर सकता हूं तो इसलिए भाई मैं इसको हर जगर ले जाता हूं तो तूरि इससलिए गाड़ी मिल जाया है तो में आख बन करें के वाई मेरा प्लान बनता तो मेरी धन्व रेड रहती है और मैं अपनी धन्नों के सांथ बस रॉइट में निगल बढ़ता हूं कि इसने हमेंसा मेरा सांथ डिया है तो यह जाती दूस्तों अगर शुर्ण भर नहीं होत फिलालता आपका भाई कैसा लग रहा सामने देखो हेलमेट और मेरा गोपो तो देखो सेक्षी लग रहा हूं ना दोस्तों यह थी धन्यों की गानी वाई जो की मेरे को ना अभी तक बेस्ट टूरिंग मशीन लगती है भाई 100 CC में क्योंकि देखो 100 CC और कोई बाइक तुमने चलाई नहीं है तूरिंग पे तो मैं इसे ही लेके गया तो मेले तो एर पर्फेक्ट मशीन है तूरिंग के लिए और कंफ़र्ट के नाम पे तो भाई मैं क्या ही बोलूं कोई भी वाइक नहीं मैच कर सकती इसके कंफ़र्ट को चाहें बड़ी गढ़े आते हो या बड़े निकल जाती थी तो एक अलगी मज़ा इसके सांद मेरा बेस्ट मतलब मुवमेंट है इसके सांद जो मैंने इसके सांद फिल किया है तो इसलिए में लिए तो यह सबसे बैस है ठीक है बाकी आप लोग को भाई गलत फैमी हो तो भाई ब्लॉक देख सकते हैं यूटूब भरे भरे वीडियो पड़े हुए हैं आप लोग जाके वीडियो देखो अब लद्दाक की सीरीज चेक कर लो डिली टू लद्दाक उसमें बहुत सारी भाई के मिलेंगे और उसमें प्लैटीना भी मिलेगी स्कूर्टी भी मिलेगी तो इस गलत फैमी से बाहर आओ कि छोटी सी लेकिन आप बोलोगे ना कि हाँ बाई मैं तो जाओंगा और इसके साथ ही जाओंगा क्यों कि देखो भाई को है वी सीची ओ या लो सीची ओ बस आप उसका अपना दोस्त के चलाओंगे ना तो वह आप साथ देगी जैसे इसने हमीशा मेरा साथ जिया है और आगे भी भाई मैं मैं बहुत अच्छे टूर करूंगा मैंने इंडिया टू नेपाल का भी टूर प्लान कर रखा है उसमें भी मेरी प्लैटीना जाएगी तो जो लोग गलत है में जी रहे हैं वह ब्लोग का इंतिजार कर लेना सारे की सारी चीजे आपके सामने आएंगी तो इसलिए भाई टेंशन फीर हो और मैं तो ऐसे ब्लोग बनाता रहता हूं और इसके साथ ऐसे टूर पे जाता रहूँगा ब्लोग आते रहेंगे और जिनको गया फेमी है वह इस ब्लोग को देखते रहेंगे तो चलो दूस्तों मिलता हूं से अपनी अगले उनियों और ततक लग सभी को ट बनाता